नमस्कार दर्शकों, हमारे आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आज के इस कार्यक्रम में हमने आमंत्रित किया है officer flight operations mister Pradeep Narayan ji को। प्रदीप जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार जी।
प्रदीप जी, जैसा कि आप ऑफिसर है Flight Operations में, तो इसमें क्या काम होता है, इसके बारे में हम जानना चाहेंगे आपसे।
इसमें इसमें ग्राउंड ऑपरेशन से रिलेटेड सारा काम होता है, जो पायलट को सुविधा प्राप्त दिया जाता है, जैसे फ़्लाइट डिस्पैच का होता है काम, पायलट को कम्युनिकेशन सिस्टम्स का जो होता है, रिपोर्ट करते हैं, रनवे का सुविधा जो अवेलेबल है उसे कम्युनिकेट किया जाता है, ताकि उड़ाने के समय उनको कोई दिक्कत ना होए। और इवन वेदर कंडीशंस के बारे में भी बताया जाता है कि कैसा ऑपरेट करना है, आगे रनवे जो जाते हैं वो जगह सुविधा है या नहीं है, उसके ऑल्टरनेट रनवे क्या अवेलेबल है, उधर क्या फैसिलिटीज़ है, वेदर कंडीशन क्या है, वो सब उन्हें दिया जाता है।
जी। जी जी बिल्कुल। अ, न्यू टर्मिनल बनने के बाद क्या-क्या जो सुविधा है उसके बारे में हम जानना चाहेंगे कि।
न्यू टर्मिनल बनने के बाद काफ़ी कुछ सुविधा उपलब्ध हुआ है।
हम्म, हम्म।
टर्मिनल काफ़ी विराट हुआ है, पहले से काफ़ी बड़ा।
जी।
पहले हम शुरुआत में जब थे, जब ज्वाइन करे थे, एक छोटा सा टर्मिनल बिल्डिंग हुआ करता था, जहाँ एक या दो प्लेन पार्किंग का सुविधा होता था। फिर उसके बाद में 2000 के बाद में जो एक और एक पुराना टर्मिनल बिल्डिंग जो अभी है, वहाँ में जो है पाँच छः चार पाँच एयरक्राफ्ट का सुविधा बना हुआ था।
जी।
और अब वो पुराना टर्मिनल बिल्डिंग से अब नई टर्मिनल बिल्डिंग आई हुई है, उसमें काफ़ी कुछ फैसिलिटीज़ हुआ है, पैसेंजरों के लिए फैसिलिटीज़ अवेलेबल हुआ है, पानी का पीने का सुविधा हुआ है, पैसेंजर के लिए दिक्कत नहीं हो रहा है, मतलब स्पेस काफ़ी बड़ा है और टेक्निकली काफ़ी कुछ चेंजेस हुआ है।
हम्म, हम्म। जी, ओके।
और अभी पार्किंग बे भी एरो ब्रिज आ गया है, जो कि पैसेंजर को बस में जाने का दरकार नहीं है, एरो ब्रिज का इस्तेमाल होता है और पार्किंग बे भी अवेलेबल है काफ़ी, तो इससे कोई दिक्कत ना नहीं होता है अभी।
जी। हम्म, हम्म। जी। ओके। अ, नाइट लैंडिंग की जो बात है ये हमेशा हम अ, चर्चा में सुनते आए हैं, तो ये इसकी जो वास्तविक स्थिति है ये क्या है?
नाइट लैंडिंग 2015 तक नाइट लैंडिंग शुरू हुआ था। नाइट लैंडिंग तो हमारे आपने देखा होगा इवन चार्टर फ्लाइट भी आता था रात को, कैलकाटा से लैंड करती थी, रात को हमारा फ्लाइट भी डिपार्चर होता था।
हम्म, हम्म।
लेकिन अभी कुछ समय से रनवे का काम शुरू हुआ है, तो रनवे का काम शुरू होने के कारण नाइट लैंडिंग फैसिलिटीज़ चले गया है, यानी अवेलेबल है ही नहीं।
जी।
तो दिक्कत ये होती थी नाइट लैंडिंग के, तो आपके जो प्लेन जो है एयरक्राफ्ट अपना कैपेबिलिटी के मुताबिक आप E D T O aircraft होता है, पंद्रह मिनट बिफोर टेक ऑफ होना पड़ता है एयरक्राफ्ट को थ्रेशोल्ड से पहले। और जो E D T O aircraft नहीं है, मतलब extended diversion time of operations, जो एयरक्राफ्ट का टेक्निकल टर्म्स होता है आपका, वो एयरक्राफ्ट को दो घंटा से अधिक समय पहले डिपार्चर होना पड़ता है।
जी।
क्योंकि यहाँ का सनसेट होता है, सपोज़ अगर पाँच बजे हो गया सनसेट हो रहा है तो पाँच बजे हो रहा है तो तीन बजे से पहले डिपार्चर होना पड़ता है, क्योंकि अब चारों तरफ समुंदर है, कोई रनवे अवेलेबल नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो पायलट को ये देखना पड़ता है कि दो इंजन उनका होता है, एक इंजन में कुछ खराबी हो गया तो आधा डिस्टेंस से पहले एयरक्राफ्ट पोर्ट ब्लेयर में आ सकती है नहीं आ सकती है, वो हिसाब से उनको डिपार्चर होना पड़ता है। तो नाइट लैंडिंग फैसिलिटीज़ जो है ये अगर हो जाएगा तो इससे भी हम बहुत अच्छा वो सुविधा हो जाएगा। अभी दोबारा रनवे का काम चल रहा है, काफ़ी कुछ चीज़ आ रहा है, इंस्ट्रूमेंट आ रहा है।
जी, जी, लोगों को आसानी हो जाएगी। जी। हम्म, हम्म।
पहले हमारा पास सिर्फ वी एफ आर कंडीशन में लैंड करता था, विजुअल फ्लाइट रूल के मुताबिक जो पायलट अपना आंखों से रनवे देखेगा उसका उस समय विजिबिलिटी मिनिमम होता था पाँच हज़ार मीटर,
जी, जी। हम्म, हम्म।
पाँच हज़ार मीटर होता था। लेकिन अभी काफ़ी कुछ फैसिलिटीज़ आ गया है। आप देखेंगे कि पहले बीच में लोकलाइज़र था और डी वी आर था, तो उससे हमारा रनवे का मिनिमा जो है, जो लैंडिंग मिनिमा होता है, वो बेसिक अप्रोच लाइट सिस्टम के साथ में दो हज़ार चार सौ था, दो हज़ार एक सौ हो गया था। फिर अभी वो फिर वापस डाउनग्रेड हो गया था। अभी दोबारा ये सरकार ने काफ़ी कुछ डेवलपमेंट किया है। Even director general civil aviation इसके ऊपर काफ़ी कुछ काम कर रहे हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी काफ़ी कुछ काम कर रहा है।
हम्म, हम्म।
इतना ज़्यादा सुविधा अपग्रेड हो रहा है कि अभी ग्लाइड पाथ सिस्टम भी आ गया है, जो अभी थोड़ा दिन में शुरू हो जाएगा।
जी।
लोकलाइज़र भी हो गया है। डी वी आर जो है अभी अनसर्विसेबल था, मतलब डी वी आर अनसर्विसेबल था, वो जो है वो भी अभी कुछ दिन का बाद में शुरू हो जाएगा फिर से।
जी।
और एन डी बी जो नॉन डायरेक्शनल बीकन है, जो ने, नेवल के अंडर में है, वो भी अभी आ जाएगा, अभी शुरू हो जाएगा, हम थोड़ा दिन में काम उसका दोबारा शुरू हो जाएगा।
हम्म, हम्म। जी, जी।
तो ये सब फैसिलिटीज़ अवेलेबल होने के बाद में तो हमारा एयरक्राफ्ट को कोई दिक्कत नहीं होगा।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, जी।
तो काफ़ी कुछ बदलाव आया पहले से, क्योंकि लोकलाइज़र है जो कि सेंटर लाइन देता है, ग्लाइड पाथ जो है आपका जो है लैंडिंग के लिए अब ग्लाइड एंगल देता है।
जी।
तो ये सब सीधा आ जाने के बाद में पायलट को भी दिक्कत नहीं होगा, पैसेंजर को भी दिक्कत नहीं होगा। खाली दिक्कत ये होगा कि मानसून का टाइम में टेलविंड कंपोनेंट का दिक्कत होगा इसके लिए, क्योंकि आपने देखा है काफ़ी बार फ्लाइट डाइवर्ट होता है।
हम्म, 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 बिल्कुल। जी।
आपने देखा होगा फ्लाइट डाइवर्ट होता है, पैसेंजर कहते हैं दूसरा फ्लाइट लैंड कर चुका है, ये फ्लाइट नहीं लैंड करा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो विंड कंडीशंस होता है मानसून का टाइम, विंड का स्पीड होता है, जो टेल विंड बोलते हैं, पीछे से हवा धक्का देना प्लेन को, उससे हम टेल विंड बोलते हैं।
जी।
जब टेल विंड होता है वो वेट रनवे में दस नॉट का लिमिटेशंस होता है, ड्राई रनवे में फिफ्टीन नॉट लिमिटेशंस होता है। जब पायलट अप्रोच में आता है लैंडिंग के लिए, जब देखता है कि विंड का स्पीड ज़्यादा बढ़ गया है और सडनली विजिबिलिटी भी डाउन हो गया, उसे गो राउंड करना पड़ता है और होल्ड करने के बाद में उसे अगर दोबारा और एक बार चांस लेना पड़ता है लैंड करने का, नहीं लैंड कर पाया, किस्मत के ऊपर बात है।
जी।
उस समय हवा अगर ठीक रहा तो उतर जाता है, हवा अगर स्पीड ज़्यादा रहा विंड स्पीड और विजिबिलिटी फ्लाइट डाइवर्ट हो जाता है। हमेशा जो हवा का स्पीड जो है हमेशा चेंजेस होता है, सेम स्टेबल नहीं रहता है मानसून का टाइम में, इसीलिए पैसेंजर को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
तो मतलब जैसे मौसम भी ख़राब होता है तब भी कई समस्याएँ आती हैं।
कई समस्या आती है, मौसम ख़राब रहता है तो आपका जो क्लाउड बेस होता है, लो क्लाउड बेस, जो सीबी क्लाउड्स हम बोलते हैं, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स, काला रंग का बादल जो देखते हैं, वो क्लाउड्स काफ़ी डेंजरस होता है।
जी। जी।
पायलट का पास वेदर राडार होने के बावजूद भी, लेकिन अप्रोच में जब आता है तो कुछ कर नहीं पाते, क्योंकि पीछे से क्लाउड से काफ़ी धक्का मिलता है, एयरक्राफ्ट का स्पीड बढ़ जाता है अप्रोच में लैंडिंग के लिए। तो कभी-कभी उन्हें गो राउंड करना पड़ता है। अगर उतर गए तो उनको एयर सेफ्टी पकड़ लेगी, क्योंकि अभी टेक्निकली हमारा काफ़ी कुछ बदलाव आया है, टेक्निकली बहुत साउंड हुआ है टेक्निकली एविएशन इंडस्ट्री में। अगर फ्लाइट लैंड करता है, पायलट अगर हार्ड लैंडिंग करता है, तो flight safety department, even Airbus company या बोइंग कंपनी जिसका जो एयरक्राफ्ट है वो मॉनिटर करता है, उनका सेफ्टी भी मॉनिटर करता है, तो मॉनिटर करता है और देखता है।
हम्म, हम्म।
तो ये सब चीज़ फेस करना पड़ता है पायलट को, और उसका कारण पैसेंजर को भी फेस करना पड़ता है।
जी।
काफ़ी पैसेंजर को मालूम नहीं है कि फ़्लाइट क्यों डाइवर्ट हुआ है।
हम्म, हम्म। जी।
कभी-कभी वो कहते हैं कि एक फ़्लाइट उतरा है, वो अच्छे से उतर गया, ये फ़्लाइट क्यों डाइवर्ट हुआ। उन्हें ये नहीं मालूम रहता विंड जो है, हवा जो है चेंजेस होता है, क्योंकि ऑलरेडी उसे डाइवर्ट होना है तो वापस उसे चेन्नई जाना पड़ेगा, तकलीफ उठा के वापस उसे कलकत्ता लैंड करना पड़ेगा।
जी, जी।
ये दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
सामना करना पड़ता है।
उसमें बैठे पैसेंजर, उनको भी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
हम्म, हम्म।
ये काफ़ी टाइम से चला आ रहा है, कई सालों से हमने देखा है।
अ, जी।
पोर्ट ब्लेयर
बिल्कुल, जिस तरह से आपने बताया कि पैसेंजर्स को ऐसे डाइवर्शन के दौरान बहुत समस्या आती है, इसके अलावा और क्या-क्या समस्या है जो उनको उन सामना करना पड़ता है?
पैसेंजर का इमरजेंसी होती है, काफ़ी पैसेंजर को, किसी को इस कोई इस, घर में किसी का इमरजेंसी हो गई, कुछ हादसा हुआ है, उसे जाना है, वो जा नहीं पाते हैं।
हम्म, हम्म।
और दूसरी बात है कि स्कूल स्टूडेंट या कोई ड्यूटी रिपोर्ट करने वाले को रिपोर्ट करना है और किसी का interview एग्ज़ाम है, वो सब फेस करना पड़ता है, उसे ऑल्टरनेट देखना पड़ता होता है। इसीलिए मेरा मोस्टली गुजारिश रहता है लोगों से कि आप लास्ट दिन मत देखिए जाने के लिए, आप जाने से अगर मेनलैंड कहीं भी एग्ज़ाम देने जाना है, आपको interview अपीयर करना है, कुछ एक दिन दो दिन पहले जाइए, क्योंकि आप लास्ट डे जाएंगे आखिरी दिन में, आप बोलेंगे मैं छुट्टी बर ये लूँगा, मैं मेनलैंड जाऊँगा, तो हो सकता है कि फ़्लाइट कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाए या फ़्लाइट डाइवर्ट हो जाए या कुछ आपका interview या वो सब प्रॉब्लम होएगा।
हम्म, हम्म।
बाकायदा किसी का घर में कुछ इमरजेंसी, उसके बाद अलग है, वो तो तुरंत टिकट परचेस करके कैसे भी यहाँ से निकलने की कोशिश करता है। लेकिन जो जिसे interview देना है, जिसे एग्ज़ाम देना है, जिसे ड्यूटी रिपोर्ट करना है, मेरा कहने का ये सवाल है, यहाँ पर कोई दूसरा सुविधा नहीं है प्लेन का अतिरिक्त, तो उसे दो दिन पहले जाकर अपना interview के लिए अपीयर करना है, यह उसका लिए बेहतर होगा।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी, ओके। अ, प्रदीप जी, मैं आपसे अब जानना चाहूँगी कि जो बेली लैंडिंग है ये क्या होता है, इसके बारे में बताइएगा।
बेली लैंडिंग मोस्टली क्या होता है, कभी अंडर कैरेज अंडर कैरेज काम नहीं करता है या रिट्रैक्ट बाहर निकलता नहीं है, तो पायलट को देखना पड़ता है, पायलट को विदाउट अंडर कैरेज एयरक्राफ्ट को घास में उतारने के लिए।
हम्म, हम्म। जी, जी।
लेकिन आजकल टेक्नोलॉजी काफ़ी कुछ चेंज हो गया है, काफ़ी कुछ एयरक्राफ्ट का व्हील का प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी कुछ बहुत डिपार्चर से पहले इंजीनियरिंग क्लियरेंस क्लियरेंस होता है, सब कुछ देखा जाता है। कंप्यूटर सिस्टम्स ऐसा डेवलप हो गया है कि हर एक चीज़ का जो है आकार सिस्टम में आ जाता है कि क्या एयरक्राफ्ट में क्या फॉल्ट है। एयरक्राफ्ट आकार मतलब आकार से कम्युनिकेशन सिस्टम होता है, aircraft communication addressing and reporting systems, उसमें एयरक्राफ्ट का हर एक चीज़ का कंट्रोल का सब कुछ बता देगा और ग्राउंड को भी कम्युनिकेट कर देगा, ऑटोमेटिकली कम्युनिकेट कर देगा, एयर सेफ्टी डिपार्टमेंट को भी आ जाएगा जहाँ में है, और एयरबस कंपनी अगर एयरबस है तो एयरबस कंपनी को भी आ जाएगा और बोइंग कंपनी को भी information आ जाएगा। जो भी प्लेन उड़ता है उनका पास information होता है।
जी, जी, बिल्कुल। अ, पहले वीएफआर के द्वारा जो है फ़्लाइट को लैंड करवाया जाता था और अब रनवे का जो है उसे भी बढ़ाया गया है, तो क्या अब जो बड़े विमान है उसको लैंड करा सकते हैं? और मैं जानना चाहूँगी कि वीएफआर क्या होता है?
बड़े नहीं, मैं मैं बताना चाहता हूँ, वी एफ आर मतलब visual flight rules.
जी। जी।
Visual flight rules का मतलब यह है 5000 मीटर विजुअल में विजिबिलिटी देना, जो क्राइटेरिया हमारा है कि पायलट जो 5000 मीटर विजिबिलिटी रहेगा, ग्राउंड विजिबिलिटी 5000 मीटर होगा तभी पायलट उतर पाएगा। उस समय जब कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं रहता है या बच्चे नया ट्रेनिंग भी करते हैं, उसको वी एफ आर कंडीशन में ही ट्रेनिंग होता है विजुअल फ्लाइट रूल का मुताबिक। और धीरे धीरे अभी इंस्ट्रूमेंट बढ़ गया है, रनवे का लेंथ इंक्रीज हो गया। पहले रनवे जो था 5774 फीट था, फिर पहाड़ काटने के बाद रनवे इंक्रीज हुआ है। अभी जो है रनवे का length, TORA, take off runway available, एसडा और टेक ऑफ डिस्टेंस और एल डी ए सभी एक ही है, three two six nine metre, नहीं तीन हज़ार दो सौ साठ नौ मीटर होता है, यानी दस हज़ार सात सौ बाईस फीट।
जो है।
जी।
तो अभी क्या हो गया है, रनवे में सारा फैसिलिटीज़ आना शुरू हो गया है। अभी ये सरकार ने काफ़ी कुछ मेहनत किया है। ये इनका जो मैं जानकारी रखता हूँ, मुझे जहाँ तक पता हुआ है कि ये सिविल एविएशन जो मिनिस्टर है, ये टेक्निकली बैकग्राउंड मतलब एविएशन बैकग्राउंड से है, इसको काफ़ी कुछ नॉलेज है। और हमारा डीजीसीए भी काफ़ी कुछ तेज़ी से कार्य करता है।
जी।
वो पोर्ट ब्लेयर के बारे में उसको काफ़ी कुछ जानकारी है, तो वो उन्होंने इनिशिएटिव भी लिया है काफ़ी कुछ। तो अभी क्या है, लोकलाइज़र ऑलरेडी अवेलेबल था, इसे अपग्रेड किया गया है। अभी ग्लाइड पाथ सिस्टम भी लगाया गया है, वो अभी सोलह दिन में शुरू हो जाएगा। रनवे का काम चल रहा है, उसके बाद basic approach light system, approach light system आ जाएगा और लैंडिंग लाइट सिस्टम हो जाएगा। डीवीआर वो भी अभी फंक्शन हो जाएगा थोड़े दिन में। और NDBB naval authority, NDBB naval का अंडर में आता है, वो भी अभी शुरू हो रहा है। तो उसके कारण हमारा विजिबिलिटी मिनिमा रिड्यूस हो जाएगा। पहले जैसा अभी 2400 मीटर हमें चाहिए, ये आपका अप्रोच लाइट सिस्टम है नहीं करके 2400 लोकलाइज़र के लिए हमारा मापदंड होता है। जो जो फैसिलिटीज़ होता है वो मापदंड का द्वारा विजिबिलिटी मिनिमा रिड्यूस होता है।
जी।
जैसा अब दिल्ली में अलग है, काफ़ी कुछ फैसिलिटीज़ है, लेकिन पोर्ट ब्लेयर के लिए मापदंड अलग है। लोकलाइज़र के लिए 2400, ग्लाइड पाथ के लिए और कमती हो जाएगा। बेसिक अप्रोच लाइट सिस्टम शुरू हो जाएगा तो 300 मीटर और रिड्यूस हो जाएगा। तो ग्लाइड पाथ आने के बाद करीबन 1400 का आसपास,
हम्म, हम्म।
12 से 1400 का आसपास मिनिमम हो जाएगा। तो उस समय की इवन बारिश भी रहने से फ्लाइट उतर सकता है।
ओके।
और इवन जो है अभी आपने देखा है टेलविंड कंपोनेंट में काफ़ी कुछ फ्लाइट डाइवर्ट होता था, तो हमारा जो है अप्रोच होता था थाउजेंड फीट से एयरक्राफ्ट आता था ऊपर से, तो जब उतर रहा था रेट ऑफ डिसेंट ज़्यादा हो जाता था, तो काफ़ी पायलटों को एयर सेफ्टी द्वारा उसे बुलाया जाता है, उसे पूछा जाता है, तो उसको मेल आ जाता था, जो फोका मेल है, फ्लाइट क्वालिटी असेस जो ऑपरेशन जो है असेसमेंट का जो मेल है, तो वो मेल आ जाता उनको, तो उनको जो घबराहट रहता पोर्ट ब्लेयर ऑपरेट करने के लिए।
जी।
तो अभी क्या उनके लिए डीजीसीए ने एक, एक और एक सिस्टम तैयार कर दिया जो ईसा में है, जो यूरोप में चलता है, जो आर एन पी जिसे कहते हैं, जो बेसिक नेविगेशन प्रोसीजर सिस्टम का एक भाग होता है, रिक्वायर नेविगेशन प्रोसीजर। उसमें क्या है, पायलट को जैसा आप देखिए वंडूर के पास से एयरक्राफ्ट आता है,
जी।
वंडूर के पास में ये र, ये रनवे का सबसे बड़ा खासियत ये यूनिडायरेक्शनल रनवे है।
हम्म, हम्म।
एक तरफ से लैंडिंग करता है, दूसरा तरफ से टेक ऑफ होता है, दोनों तरफ से लैंडिंग टेक ऑफ नहीं हो सकता है पहाड़ का वजह से।
जी। ओके।
तो क्या होगा, टेलविंड कंपोनेंट से बच होता है तो पायलट विंड स्पीड ज़्यादा बढ़ जाता है, एयरक्राफ्ट का स्पीड ज़्यादा हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो अब उन्होंने क्या करा, बेसिक नेविगेशन प्रोसीजर का आरएनपी बनाया हुआ, रिक्वायर नेविगेशन प्रोसीजर, जिसमें डीजीसीए ने एयरपोर्ट बहुत इनिशिएटिव लिया है। उन्होंने इसके लिए काफ़ी कुछ मेहनत किया है क्या कि पोर्ट ब्लेयर का लोगों को दिक्कत ना हो, क्योंकि काफ़ी बार फ्लाइट डाइवर्ट हुआ है तो 300 फीट का आसपास फ्लाइट आएगा, एयरक्राफ्ट आएगा, जैसा वंडूर गारचरमा का पास में एयरक्राफ्ट लो में आएगा, आके थ्रेशोल्ड में बराबर जगह में टच डाउन कर सकता है।
हम्म, हम्म।
ये फैसिलिटीज़ में भी आने वाला मानसून में शायद शुरू हो जाएगा।
जी, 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 ओके। अ, जब एक साथ फ़्लाइट्स आती हैं, जैसे हाफ एन आवर में, वन आवर में, तो उसकी प्रक्रिया आप कैसे मतलब करते हैं कि किस तरह से आप ध्यान रखते हैं?
नहीं, ये जो है आपका जो नेवल अथॉरिटी रनवे जो है कंट्रोल जो करती है नेवल अथॉरिटी के, ये डिफेंस एयरपोर्ट है मोस्टली। नेवल अथॉरिटी जो नेवल जो एटीसी के लोग है काफ़ी वेल इक्विप्ड है जो नेवी, नेवी का, वो रडार वेक्टर से जो देखा जाता है, रडार वेक्टर देते हैं एयरक्राफ्ट को, एक से एक लाइन से रडार से एक का पीछे एक एयरक्राफ्ट को लैंड कराते हैं। वो डिस्टेंस बराबर अपने रडार में देखते हैं, एक एयरक्राफ्ट लैंड कर गया, दूसरा एयरक्राफ्ट को टेक ऑफ कराते हैं। अगर इनकेस, क्योंकि आपको लैंडिंग एयरक्राफ्ट को पहला प्रेफरेंस देना होता है, इसीलिए दूसरा एयरक्राफ्ट को भी लैंड कराते हैं, नीचे जो एयरक्राफ्ट है उसको होल्ड कराते हैं, क्योंकि वो रडार में पूरा मॉनिटर करते हैं।
हम्म, हम्म।
इसमें खाली हमें दिक्कत ये होता है दिल्ली और बॉम्बे फ्लाइट अगर होती है तो उसमें जो प्रॉब्लम होता है कि वहाँ का जो एटीसी द्वारा जो कैलकुलेटेड टेक ऑफ टाइम, जो सीटीओटी जो हम फ्लाइट प्लान में भरते हैं, जो एस्टिमेट जो ईईटी रहता है, एस्टिमेट इलैप्स टाइम कैलकुलेट करते हैं, ये एयरक्राफ्ट इतना बजे टच डाउन करेगा दिल्ली में। दिल्ली में ट्रैफिक पूरा ट्रैफिक रहता है एयरक्राफ्ट का, तो वो जो है ट्रैफिक को देखते हुए वो क्या कर रहे हैं, अगर इनके फ्लाइट डिले हो गया वो टाइमिंग दे देंगे, आप ये टाइमिंग में टेक ऑफ करिए।
जी। अच्छा।
बॉम्बे का भी दिक्कत यही है, बॉम्बे के लिए टाइमिंग दे देंगे, पोर्ट ब्लेयर का जो एयरक्राफ्ट है इसका टाइमिंग टेक ऑफ अभी आधा घंटा हुआ, जैसा अगर मेरा फ्लाइट वो टाइम में नहीं गया तो हमें आधा घंटा का बाद में एक गैप मिलेगा, वो टाइमिंग दे दिया जाएगा। बॉम्बे और दिल्ली के लिए ज़्यादा परेशानी इसी चीज़ से, ट्रैफिक की वजह से, एयर ट्रैफिक की वजह से होता है।
अच्छा, ओके। जी, जी। आपातकाल स्थिति में पायलट कैसे सूचित करता है कि अब फ्लाइट जो है उसके नियंत्रण में नहीं है?
पायलट के पास काफ़ी कुछ कम्युनिकेशन सिस्टम आजकल आ गया है। ट्रांसपोंडर सिस्टम होता है, ट्रांसपोंडर में स्क्वैक करते सेवन सेवन ज़ीरो ज़ीरो फ्रिक्वेंसी होता है, उसमें स्क्वैक करते जो पायलट इमरजेंसी में वो करता है। और दूसरा बात है आकार सिस्टम भी हो गया है, pilot aircraft communication and addressing reporting system जो होता है उसमें पायलट रिपोर्ट देता है कि हमें ये ये तो कम्युनिकेशन ऑन ग्राउंड मिल जाता है इसमें।
जी।
और ईएलटी भी है, इमरजेंसी लोकेटर, अगर पायलट का पोजीशन, एयरक्राफ्ट का पोजीशन, तो इमरजेंसी लोकेटर ट्रांसमीटर भी है एयरक्राफ्ट में, हर एक एयरक्राफ्ट में रहता है, बिना इमरजेंसी लोकेटर ट्रांसमीटर बिना कोई एयरक्राफ्ट उड़ नहीं सकता है, ईएलटी।
जी। हम्म, हम्म।
तो ये जो पायलट को आपातकालीन इमीडिएटली 770 ट्रांसमीटर अगर वो दबाएगा फ्रिक्वेंसी, इमीडिएटली कम्युनिकेशन चले जाएगा और आकार सिस्टम का एयरक्राफ्ट का एक्चुअल पोजीशन, एक्चुअल क्या हुआ है पता हो जाता है। ग्राउंड में बैठे बैठे जो ग्राउंड ऑपरेटर्स है, जो एयर सेफ्टी विभाग है, एयरबस कंपनी या बोइंग कंपनी जिसका भी जो एयरक्राफ्ट है, उनको पता हो जाता है इनका एयरक्राफ्ट का पोजीशन क्या है, क्या हुआ है ऑन ग्राउंड में।
हम्म, हम्म। जी।
तो आजकल कम्युनिकेशन सिस्टम इतना एडवांस हो चुका है तो सब कुछ पता हो जाता है कि एयरक्राफ्ट का कौन जगह कौन सा एरर है, तो पायलट को वो हिसाब से गाइडेंस करते हैं। हर एक का हर एक अलग अलग फ्रिक्वेंसी होता है।
जी।
तो ये जैसा पोर्ट ब्लेयर में है, पोर्ट ब्लेयर हम चेन्नई एफ I R के अंडर में आते हैं, फ्लाइट information रीजन। आपको मालूम होना चाहिए हमारा चार information रीजन है इंडिया के अंदर, फ्लाइट information रीजन चार हिस्सा में डिवाइड है पूरा इंडिया का एरिया। अभी अंडमान, जो अंडमान निकोबार आइलैंड जो है चेन्नई एफ I R के अंडर में आता है। अभी क्या है कि कोई भी फ्लाइट आने से पहले चेन्नई से पूछना पड़ेगा। यहाँ से स्टार्टअप अगर एयरक्राफ्ट होता है तो चेन्नई कंट्रोल जो है, कंट्रोल ब्रीफिंग उसको क्लियरेंस देगा कि ये फ्लाइट ये टाइम में डिपार्चर होना है इसको। क्योंकि अगर ये इवन कैलकाटा में कुछ प्रॉब्लम है, कैलकाटा जो चेन्नई को बताएगा कि आपका एफ I R में ये एयरक्राफ्ट है, आप इसको कम्युनिकेट करो कलकत्ता जाने वाला कि कलकत्ता में हमारा एयरपोर्ट में ये प्रॉब्लम आ गया है। और डायरेक्ट पायलट को भी कम्युनिकेशन किया जाता है आपात।
जी।
अभी जो भी एयरक्राफ्ट इंडिया में अगर बाहर से आता है या दूसरा एफ I R से इस एफ I R में जाता है तो उसको वो एफ I R का कंट्रोल से पूछना पड़ता है, वो परमिशन लेना पड़ता है अलग अलग लेवल के लिए।
हम्म, हम्म।
जितना लेवल है, सपोज अभी मुझे बॉम्बे जाना है पोर्ट ब्लेयर से, तो पायलट क्या करेगा, चेन्नई नहीं जाने वाले की दिक्कत नहीं है, लेकिन बॉम्बे जाएगा तो बॉम्बे के बाद में बैंगलोर भी चेन्नई एफ I R के अंडर में आता है, तो जैसी बॉम्बे के तरफ में जाएगा तो क्रॉस होगा तो बॉम्बे से परमिशन लेना है, क्या हाइट में जाता है एयरक्राफ्ट, वो एयरक्राफ्ट को अलग अलग लेवल देगा, उसको कंट्रोल करेगा, उनको कहेगा ये स्पीड मेंटेन करिए, ये जगह जो है वेदर कंडीशन इधर ये आपका मर्जी, ये जगह करिए करके, तो पायलट वो हिसाब से उनका आज्ञा का पालन करना पड़ता है।
एयरलाइन का जो भी मतलब भाग होता है, किस तरह से हम आगे बढ़ सकते हैं, क्या-क्या समस्या आती है लोगों को, पैसेंजर्स को, इस बारे में आपने बताया। तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे, क्या आपको पहले से बचपन से ये शौक था कि आप इसी लाइन में आए?
नहीं, बचपन से यही शौक़ था। हम स्कूल पढ़ने के बाद में फ्लाइंग इंस्टीट्यूट में ज्वाइन करे, अंडमान निकोबार फ्लाइंग इंस्टीट्यूट था, फ्लाइंग कर रहे थे। हमारा जो इंस्ट्रक्टर था एन जयप्रकाश नारायणन जयप्रकाश था, वो काफ़ी कुछ उनको जानकारी रहता था।
जी।
फिर हमने C O P R T R किया। मैंने फ्लाइंग इंस्टीट्यूट के साथ साथ मैं कॉलेज का पढ़ाई भी करता था, इस साइड में था फ्लाइंग इंस्टीट्यूट, इसका पढ़ाई भी करता था। ये क्लास अटेंड करता था मॉर्निंग जाके, फिर नौ बजे से फिर कॉलेज शुरू हो जाता था। फिर मैं कॉलेज ज्वाइन करता था, कॉलेज जाता था, कॉमर्स जो पढ़ाई कर रहा, साथ ही साथ मैं पढ़ाई करता था।
जी।
फिर हम साथ ही साथ इसका certificate of proficiency radio telephone aeromobile का ही मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन का है, उसका एग्ज़ाम अपेयर करे, उसका लाइसेंस लिए। जो फ्लाइट के लिए बहुत, जो भी फ्लायर के लिए बहुत रेडियो लाइसेंस बहुत ज़रूरी होता, क्योंकि बिना रेडियो कम्युनिकेशन का आप एयरक्राफ्ट में बात नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है कि आपको अनाड़ी हो बात करने के लिए आरटी में, आप पूरा ब्लॉकेज कर देंगे आरटी का, रेडियो का।
हम्म, हम्म। जी।
आपको कोड वर्ड से बात करना है, जैसा आपको पूरा लंबा बोलने का जरूरत नहीं है, आपको खाली विल को, will under, will को जैसा शब्द है, रॉजर, कॉपीड, ये सब बोलना है।
हम्म, हम्म। ओके, अच्छा।
इस शॉर्ट फॉर्म में जो सिस्टम, ताकि ब्लॉकेज नहीं होना है। जो कम्युनिकेशन सिस्टम है, एटीसी को भी समझ आ जाए, फोनेटिक लैंग्वेज, और नीचे बैठा पायलट को भी समझ आए, दूसरा को भी समझ आ जाए, और कोई ब्लॉकेज नहीं करना है। जितना भी हो सके क्लियर समझना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, और विद इन लिमिट ये करना।
समझने की कोशिश। जी, जी। तो आपको कितना समय लगा ये सब सीखने के लिए?
ये सब हमें कुछ, हमें साथ ही साथ हम पढ़ाई के कर रहे थे, हमें पता नहीं चलता था।
जी।
हम क्लास जाते थे, आरटी का भी एग्ज़ाम करे थे, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन से आरटी का भी दिए थे। और हमें क्योंकि फ्लाइंग के लिए हमारा समय में सीपीएल के लिए 250 घंटा लगता था, अभी सीपीएल के लिए 200 घंटा हो गया है, 200 घंटा हो गया है।
हम्म, हम्म।
अभी काफ़ी जन हमारे पोर्ट ब्लेयर के काफ़ी बच्चे फ्लाइंग कर रहे हैं, काफ़ी पोर्ट ब्लेयर के काफ़ी लड़कियां भी फ्लाइंग अभी ज्वाइन करी है, इवन मेरी बेटी भी फ्लाइंग कर रही है, ट्रेनिंग कर रही है यूएसए में।
हम्म, हम्म, हम्म। ओके।
तो हमें कहने के लिए अच्छा रहता है, कई लड़कियां भी ज्वाइन करी है बच्चों के साथ साथ, और हमारे डीजीसीए भी यहाँ के है, तो उसके कारण काफ़ी बच्चा और इंटरेस्ट लिए फ्लाइंग के लिए, ज्वाइन करने के लिए।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, तो ये बहुत अच्छी बात है कि बच्चे इस लाइन में जा रहे हैं।
इस लाइन में जा रहे हैं।
जी, जी, बिल्कुल। अ, प्रदीप जी, अ, आपके जो पूर्वज है वो स्वतंत्रता सेनानी थे, इसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे।
हमारे जो पूर्वज थे, हमारे जो परदादा थे, अठारह सौ अट्ठावन के सेकंड बैच में आए थे। हमारे नानी भी, नानी के तरफ से जो है मैटरनल साइड के तरफ से भी उन लोग भी फ्रीडम फाइटर थे। उन लोग भी उन्नीस शताब्दी में अराउंड मतलब अठारह सौ सत्तर थे ऐसे ही आएंगे। लेकिन हमारे जो दादा के तरफ से, उनके परदादा के चार भाई है। एक भाई को अंग्रेज़ों ने फांसी दे दिया था, तीन भाइयों को काला पानी का सज़ा दे दिया गया था, और उन्हीं के वंशज है। हमारे दादा भी यहाँ पैदा हुए, हमारे पिताजी भी यहीं पैदा हुए, 1918 में यहीं पैदा हुए थे और हम सब यहीं के हैं मोस्टली। अब हम सब मिला जुला कल्चर है, सब मिल के रहते हैं, इसीलिए मिनी इंडिया बोलते हैं इसे।
जी जी <laughs> बिल्कुल। अ, हमारे द्वीप समूह के जो बच्चे हैं वो एविएशन लाइन में अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो क्या यहाँ पे कोई ट्रेनिंग सेंटर है क्या?
नहीं, यहाँ पर ऐसा कोई ट्रेनिंग सेंटर नहीं है एविएशन में।
हम्म हम्म। जी।
ट्रेनिंग सेंटर ऐसा होता है कि उसे डीजीसीए रिकॉग्नाइज करना होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको रिकॉग्नाइज करना होता है ट्रेनिंग सेंटर, तभी उस सर्टिफिकेट का वैल्यू होगा। सर्टिफिकेट का कोई आ, कहीं भी जाने से, कहीं भी देने से उस सर्टिफिकेट का कुछ वैल्यू होता है। डीजीसीए जैसा फ्लाइट डिस्पैचर कोर्स कंडक्ट कराती है, काफ़ी जन रजिस्ट्री रजिस्ट्रेशन करते हैं जैसा फ्लाइट डिस्पैचर कोर्स का कुछ रजिस्ट्रेशन करते हैं डीजीसीए में और सिविल एविएशन में कार रूल का मुताबिक कैबिन क्रू का ट्रेनिंग काफ़ी प्राइवेट कंपनी आया हुआ है जो रजिस्ट्रेशन करा वाला, तो ये सुविधा प्राप्त करते कैब कैबिन क्रू का, डिस्पैचर का, जो टेक्निकल कोर्स है, इंजीनियरिंग कोर्स का जो भी है वो भी करते हैं।
जी। हम्म हम्म।
जैसे ग्राउंड इंजीनियरिंग में जा सकते, जो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग बच्चे जाते हैं, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग बच्चे जो जाते हैं उसके बाद में इंजीनियरिंग करने बाद उन्हें अप्रेंटिसशिप मिनिमम सिक्स मंथ का करना पड़ता है। जो ट्रेनिंग है, जो एयरक्राफ्ट का इंजन दे दिया जाता है, एयरफ्रेम दे दिया जाता है, एयरफ्रेम एक्चुअल में पुराना एयरक्राफ्ट का उसे उसे प्रैक्टिस कराया जाता है, फिर उससे एग्ज़ाम अपेयर करा जाता।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
जो हमारे जो एयरफ्रेम का एग्ज़ाम होता है, लाइसेंस होता है एयरफ्रेम का जो है ए लाइसेंस होता है, सी लाइसेंस इंजन का होता है, इंजन का उसे ए एंड सी लाइसेंस प्राप्त करना पड़ता है एक फ़्लाइट इंजीनियर बनने के लिए, और सेवेंटी परसेंट पास मार्क होता है
ओके।
उसके लिए, तब वो इंजीनियर बनते हैं। फिर उसका बाद में एग्ज़ाम लिखने के बाद, रिटर्न एग्ज़ाम होने के बाद में, अभी पहले तो ऐसा तो रिटर्न एग्ज़ाम होता था, फिर वाइवा होता था, ये सब होता था।
हम्म हम्म हम्म। जी।
ये होने के बाद में फिर उसे लाइसेंस दिया जाता था। जैसा वो बच्चे जा सकते हैं एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में, बहुत डिमांड है इंजीनियरिंग का, पायलट का भी काफ़ी डिमांड है, कर सकते।
हम्म हम्म।
कैबिन क्रू का भी जैसा अभी काफ़ी कुछ विस्तार हो रहा है एविएशन इंडस्ट्री में काफ़ी कुछ।
जी।
इवन डिफंक एयरपोर्ट भी अभी खुल रहा है।
जी।
डिफंक एयरपोर्ट मतलब जो पुराना पुराना छोटा छोटा बंद हुआ वाला एयरपोर्ट है इंडिया में, प्राइम मिनिस्टर उड़ान योजना के मुताबिक वो एयरपोर्ट को दोबारा खोला जा रहा है, ताकि छोटा छोटा एयरक्राफ्ट जो है वो भी उड़े और कनेक्टिविटी रिमोट जगह से भी कनेक्टिविटी प्राप्त हो।
हम्म हम्म।
तो अभी इसके लिए सरकार काफ़ी मेहनत कर रही है, सिविल एविएशन मिनिस्टर भी बहुत ज़ोर से लगा हुआ है और डीजीसीए भी लगा हुआ है इसके लिए, डिफेंस एयरपोर्ट को करने के लिए दोबारा।
जी।
और इसीलिए उनको काफ़ी कुछ दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है, सिक्योरिटी का से लेके फैसिलिटीज़ का, वो चीज़ करना पड़ता है उसे।
हुँ, हुँ। जी, जी, बिल्कुल। अ, तो प्रदीप जी आज आप हमारे कार्यक्रम में आए, अपना कीमती समय हमें दिया और तमाम जानकारियाँ हमसे साझा की, इसके लिए हम हमारे पूरे दूरदर्शन टीम की ओर से आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं।
नमस्कार, आप सभी को मेरे तरफ से नमस्कार।
तो दर्शकों, अगले अंक में हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।